फाइव और सिक्स। बैठ जाओ।
स्कूल को शिक्षा का मंदिर कहा जाता है। इस वक्त हम गोड्डा के उत्क्रमित मध्य विद्यालय भगवानपुर में मौजूद हैं, बुआरीजोर प्रखंड है ये। और यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से शिक्षा का मंदिर आपको संस्कारों से भरा, हम आपको दिखाएंगे कि किस प्रकार संस्कारों से भरा यह स्कूल है, जहां पर चप्पल खोलकर जो है मंदिर में प्रवेश किया जाता है और शिक्षा रूपी आशीर्वाद को ग्रहण किया जाता है। हमने भी अपना चप्पल खोल दिया है और हम आपको क्लास के अंदर ले चलते हैं और हम आपको दिखाते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्लास में आप जैसे ही प्रवेश करते हैं तो अंदर जो है बच्चे आपको तालियों के साथ आपका स्वागत करते हैं, आपका आदर करते हैं, आपको प्रणाम करते हैं। और हम आपको बच्चों से बात कराएंगे, इससे पहले हम आपको शिक्षक से बात कराते हैं, क्योंकि जिस क्षेत्र में हम मौजूद हैं ये एक ग्रामीण क्षेत्र है और शहर से करीब 50 किलोमीटर दूर यानी कि गोड्डा से 50 किलोमीटर दूर यह स्कूल है। जिस क्षेत्र में लोगों को हिंदी बोलने ठीक से नहीं आता है, उस क्षेत्र में पढ़ाना कितना मुश्किल होता है और इस प्रकार संस्कारों से परे कैसे हैं लोग, हम आपको शिक्षक से बात कराते हैं। क्या नाम हुआ सर?
सर मेरा नाम कृष्ण कुमार पंडित है सर।
कौन सा जगह है ये?
ये उत्क्रमित मध्य विद्यालय भगवानपुर है।
भगवानपुर।
जी।
कितना दूर है गोड्डा से?
यहाँ गोड्डा लगभग पच, पचपन पचास किलोमीटर के आसपास होगा सर।
50 किलोमीटर के आसपास।
हाँ सर।
तो इस क्षेत्र में तो हिंदी लोग नहीं बोल पाते हैं ठीक से।
नहीं सर, हम जब आए थे ना सर, मतलब जब पहले तो स्कूल नहीं था, यहाँ पर भवन नहीं बना हुआ था, ग्राम मतलब गांव में हमको पढ़ाना पड़ता था, जो कि मतलब उस चबूतरे टाइप का था। जब आते थे बचपन छोटा छोटा बच्चा था उस टाइम हम जब आए तो जैसे मेरा नियुक्ति हुआ आए तो इसके बाद पढ़ाना शुरू किए तो बच्चा सब क ख ग तक नहीं जान पा रहा था। जब जब हमने क ख ग जब बोला कि तो क बोलो तो मेरा मुंह ताक रहा था, मतलब कि मतलब समझ में ही नहीं आ रहा था कि हम हिंदी बोल रहे थे, वो लोग समझ ही नहीं पा रहा था। तब हम धीरे धीरे हम सोचे कि ये लोग बच्चा को हम पढ़ाएं कैसे। तब हम अपने आप में पहले हम खुद उन लोग का भाषा हम सीखना प्रयास किए कि कैसे हम ये लोग का भाषा सीखें।
पहले आप संथाली सीखे?
हाँ, पहले हम संथाली सीखे। तब संथाली से पूछते थे कि तुम लोग इठो, अच्छा ठीक हम बोल रहे हैं को, तुम लोग इठो क्या बोलता है, तो संथाली भाषा में बड़े लोगों को पूछते थे कि आप लोग इसको क्या बोलते हैं। तब उस तरह से धीरे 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 हम संथाली सीखने लगे और सीखते सीखते बच्चे से भी सीखने लगे और इन लोग को भी हम अपना हिंदी भाषा सिखाते गए और अभी तक हम इतना दूर तक आ पाए हैं। अब तो क्या बताएं फिर।
अभी हिंदी इंग्लिश सब सिखा रहे हैं।
हाँ, हिंदी इंग्लिश सब सिखा रहे हैं, सब बोल पा रहा है बच्चा सब।
यानी कि एप्पल, ए एप्पल सब जान रहा है, एप्पल सेब ये जान रहा है।
हाँ, एप्पल।
संथाली में सेब को क्या बोलते हैं?
संथाली में से, से, जैसे सेव जो बोलते हैं ना, तो सेव को ही सेव, सेव ही बोला जाता है उसको। जैसे अब जैसे कटहल को कंठाड़ बोलते हैं हम लोग, और टमाटर को क्या जो ये भूल रहे हैं,
क्या बोलते हैं टमाटर को क्या बोलते हैं?
कुर्चो कुर्चो बोलता है उसको।
कुर्चो बोलते हैं।
हाँ कुर्चो, वही सब मतलब भाषा जो है ना।
कब से पढ़ा रहे हैं आप इस?
हम यहाँ 2006 से हैं सर।
2006 से।
हाँ।
तो आप देख सकते हैं कि संथाली क्षेत्र है और यहाँ पर किस प्रकार का संस्कार है। ये संस्कार जो है एक प्रेरणादायक स्कूल है। हमने आपको पहले भी खबरें दिखाई थी जहां पर सरकारी स्कूलों की क्या दुर्व्यवस्था होती थी, वो खबरें हमने आपको दिखाई थी। लेकिन ये सरकारी स्कूल है जहां पर आप देख सकते हैं किस प्रकार शिष्टाचार से भरा हुआ है। जिस प्रकार हम एग्जाम में बैठते हैं, आप देख सकते हैं कि एक बेंच पर दो लोग जो हैं, दो विद्यार्थी हम लोग बैठते थे, उसी प्रकार शिष्टाचार के माध्यम से यहाँ पर बच्चे बैठे हुए हैं। हम आपको बच्चों से बात कराते हैं कि वो लोग कितना कुछ समझते हैं। क्या नाम हुआ दोस्त?
मेरा लाल बास्के।
कहाँ घर है?
भगवानपुर।
भगवानपुर है। संथाली समझते हो?
संथाल।
संथाली ये भाषा जानते हो? तुम्हारा नाम क्या है?
भाषा तुम लोग का भाषा ही है।
मेरो लाल मेरो लाल बास्के।
हाँ, तो संथाली भाषा तुमको आता है ना?
जी।
हाँ, हिंदी आता है?
जी। हिंदी थोड़ा नहीं।
हिंदी आता है? हिंदी नहीं आता है तो बात तो तुम हमसे हिंदी में कर रहे हो। तुम्हारा क्या नाम हुआ?
ईश्वर टुडू।
ईश्वर टुडू।
हाँ।
संथाली आता है?
हाँ।
हिंदी थोड़ा थोड़ा आता है।
थोड़ा थोड़ा। हाँ।
अच्छा, तो हिंदी तुम्हारे गांव में सब कोई बोल लेते हैं?
बोल लेता बोल लेते हाँ।
हाँ, बोल लेता है। पूरा गांव हिंदी बोल लेता है?
हाँ।
हाँ, तुम्हारे पापा हिंदी में बात कर सकते हैं?
हाँ।
बात कर लेते हैं।
हाँ।
और कोई गांव वाले बात कर सकते हैं?
हाँ। हाँ।
सर अच्छा से पढ़ाते हैं?
हाँ।
हम आपको बता दें यहाँ पर बच्चे जो हैं इंग्लिश हिंदी सभी पढ़ रहे हैं और क्या कुछ शिष्टाचार है आप देख सकते हैं। हम आपको बता दें कि जिस सुदूर क्षेत्र में यह स्कूल बसा हुआ है, जिस प्रकार अन्य स्कूलों की व्यवस्थाएं होती हैं कि चाहे तो शिक्षक जो हैं वो बैठकर समय व्यतीत कर सकते हैं, लेकिन यहाँ के शिक्षक जो हैं किस प्रकार अपना कर्तव्य अपनी निष्ठा से कर रहे हैं, ये एक देखने वाली बात होती है।